नमस्कार, welcome back to my channel. और आज हम बात करेंगे ghee की। सिर्फ बात ही नहीं करेंगे, ghee बनाना भी सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से, क्योंकि ghee जो है वो हमारी डाइट का वन ऑफ the most पौष्टिक इंग्रेडिएंट है और ghee की जितनी तारीफ़ की जाए कम है। आप सब जानते ही हैं ghee बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बहुत अच्छा है। इससे बोन्स स्ट्रांग होते हैं, ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है। It is rich in omega three and I can go on and on and on. But साथ ही ज़रूरी है कि ghee प्योर हो और प्योरिटी के लिए I make sure कि ghee हमारा घर पर ही बने। और बचपन से, लाइक जब मैं एकदम छोटी थी तब से ही मेरी मॉम भी ghee घर पर बनाती हैं और अब मैं भी वही करती हूँ। एंड लोगों को क्या लगता है कि ghee अगर घर पे बनाना है तो बहुत ही टीडियस सा प्रोसेस है, तो रहने देते हैं, बाहर से मंगा लेते हैं। बट ट्रस्ट मी, आज मैं आपको ghee जैसे बनाना सिखाऊंगी, बहुत आसानी से बनेगा। और अगली बार आप कहेंगे कि बाहर क्यों जाना जब घर पर ही बन सकता है बढ़िया सा ghee, एंड उसके साथ एक बहुत टेस्टी चीज़ वो भी बन जाती है जो मैं आपको ghee बनाने के बाद बताऊंगी, जिसे खाने में मुझे बहुत मज़ा आता है। चलिए ghee बनाते हैं। हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, ghee प्योर हो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपकी मलाई जो है ना वो एकदम प्योर और एकदम गाढ़ी हो। और उसके लिए ज़रूरी है कि जो दूध आप इस्तेमाल करते हैं वो एकदम प्योर हो, क्योंकि तभी तो अच्छी मलाई और फिर अच्छा ghee बनेगा। तो मैं कौन सा दूध इस्तेमाल करती हूँ वो बताती हूँ। ये देखिए, ये है Country Delight का buffalo milk. This is hundred percent pure buffalo milk. और जब से मैंने इसे इस्तेमाल करना शुरू किया है ना, there has been no looking back. इसके बारे में पता है कैसे पता चला? मैं परेशान होती थी, जो पहले हमारा दूध होता था ना उसकी मलाई एकदम ऐसे पतली सी निकलती थी, उसे मलाई बोल ही नहीं सकते ऐसी थी। तो मैंने थोड़ी सी रिसर्च की and I came across Country Delight. And मैंने सोचा जब दे से कि ये एकदम प्योर मिल्क है, बफेलो मिल्क, तो क्यों नहीं इसे इस्तेमाल करके देखें। और इसीलिए मैंने Country Delight का सब्सक्रिप्शन लिया and I couldn't have been happier. आपको दिखाती हूँ इसकी मलाई कैसी जमती है। है ना कमाल, इतनी गाढ़ी मलाई। ये दो लीटर दूध की मलाई और हमारे यहाँ रोज़ दो लीटर दूध आता है, और इतनी गाढ़ी मलाई इतनी आसानी से इतनी जल्दी जम जाती है ना। आज सुबह जब मैं उठी तब जो फ्रेश मिल्क रखा था वो मैंने गर्म किया और उसे फ्रिज में रख दिया ठंडा होने पर। एंड देखिए कितनी गाढ़ी मलाई जम गई है, आपको दिखाती हूँ। जस्ट सी, कितनी बढ़िया और गाढ़ी मलाई है। Oh my God, it looks yummy and oh God, just look at this, इतना क्रीमी टेक्सचर है, है ना। और ये जो कलर है ना, ये जो प्योर बफेलो मिल्क होता है तो ऐसा वाइटिश कलर ही आता है, ये इसकी प्योरिटी को इंडिकेट करता है। मतलब इतनी यमी है कि देखकर ही खाने का मन करता है ना। तो ये तो अभी के दो लीटर से बनी है मलाई। मेरे पास पहले से जो पिछले एक हफ्ते की मलाई इकट्ठी हुई है वो रखी है फ्रिज में।
ये देखिए, तो तकरीबन एक हफ्ते में ये इतनी सारी मलाई मिल जाती है हमें, है ना कमाल। और हाँ, क्योंकि मुझे आपको ये ghee बनाते हुए दिखाना था, इसलिए मैंने इस बार थोड़ा जल्दी से ये ghee बनाने का प्रोसेस शुरू किया है। अदरवाइज़ मैं तकरीबन 20-25 दिनों में ghee बनाती हूँ और देखिए कितना सारा ghee बन जाता है एक महीने में। ये मेरा पिछली बार का ghee अभी तक चल रहा है और मैं आज आप लोगों के लिए फ्रेश बनाऊँगी। चलिए शुरू करते हैं। तो ये ली हमने मलाई। अब जब तक ये ghee बन रहा है, मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको भी Country Delight का दूध चाहिए तो आपको उसके लिए Country Delight का app डाउनलोड करना पड़ेगा, क्योंकि ये दूध शॉप्स में अवेलेबल नहीं है। और इसके लिए ये है Country Delight का app, इसे क्लिक कीजिए और ऑर्डर कर दीजिए। एकदम सिंपल है। और सबसे कमाल की बात है कि ऑर्डर करने के कुछ ही घंटों में एकदम फ्रेश मिल्क आपके डोर स्टेप पे डिलीवर कर दिया जाएगा, क्योंकि Country Delight का दूध within few hours of milking ही डिलीवर कर दिया जाता है। There is no middle man involve. ये 100% नेचुरल बफेलो मिल्क है, इसमें प्रेजर्वेटिव्स भी नहीं है और एडल्ट्रेशन नहीं है और बिल्कुल भी मिल्क पाउडर भी नहीं है। और उसकी गारंटी तो आपको ये मलाई की थिकनेस और इतना क्रीमी जो लुक है और इतना सुंदर कलर है, ये देखकर ही इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि ये कितनी प्योर है। और अगर आप ये app डाउनलोड करना चाहते हैं फॉर ट्रायल बेसिस ऑल्सो, तो भी आप इनका जो वीआईपी ट्रायल मेंबरशिप है वो ले सकते हैं, जिसमें आपको ये दूध मिलेगा सिर्फ 29 रुपीज़ में। एक छोटी सी टिप, इसे हमेशा स्लो यानी सिम पर ही बनाएं और इसे बीच-बीच में जितना हो सकता है उतना स्टर करते रहें, हिलाते रहें, वरना मलाई नीचे चिपकती रहेगी और फिर थोड़ी ब्राउन हो जाएगी। इसलिए थोड़ा सा, थोड़ा सा मेहनत तो करनी पड़ेगी, इसे ऐसे हिलाते रहें। है ना एकदम आसान ये ghee बनाना। मैंने कोई मेहनत नहीं की, बस मलाई डाल दी और वो पकती गई, पकती गई, पकती गई। अब जैसे ही ये ghee अलग हुआ है मलाई से, यानी जो अब मलाई नहीं बची है वो कन्वर्ट हो गया है मावे में। तो अब हम इसको छान लेंगे तो ghee भी मिल जाएगा हमें और मावा भी। आप कोई भी बर्तन ले लीजिए और ये है छन्नी। अब ये देखिए।
Just look at this, ghee का कलर कितना सुंदर और प्योर है। तो ये है घर का बना एकदम प्योर ghee Country Delight milk से। और जो मैंने आपसे कहा था ना कि ghee के अलावा एक ख़ास चीज़ है, वो है ये। ये है मावा। आप इसका इस्तेमाल बहुत तरीके से कर सकते हैं। एक तो ये वैसे ही बहुत टेस्टी लगता है, मतलब मैं तो ऐसे ही खा लेती हूँ। और इसके अलावा अगर आप इसकी मिठाई भी बनाना चाहें तो ये गाजर का हलवा भी बना सकते हैं, फॉर दैट मैटर मावे के लिए ये डाल सकते हैं। या अगर आपके पास सूखे नारियल का बूरा है तो आप उसे इसमें मिक्स करके आप नारियल के लड्डू बना सकते हैं। मतलब मल्टीपर्पज़ है ये। तो ये जैसे कहते हैं ना, आम के आम और गुठलियों के दाम, बिल्कुल वैसे ही इतना अच्छा दूध है कि उसकी मलाई, मलाई के बाद ghee और ghee के बाद मावा भी बन जाता है। तो ghee तो बन के तैयार है, लेकिन बातों बातों में इतना टाइम हो गया कि समायरा के दूध का टाइम हो गया है, क्योंकि शाम हो गई है। तो चलिए दूध गर्म कर लेते हैं समायरा के लिए। अच्छा, वैसे आपको एक बात बताऊं, Country Delight के दूध का ना एक और बड़ा फ़ायदा हुआ है। बच्चों के पीछे भागना पड़ता है ना, दूध पी लो, दूध पी लो, दूध पी लो, लेकिन इसका स्वाद इतना बढ़िया है, इतना यमी है ये दूध, क्योंकि एकदम प्योर है, कि समायरा इसे खुशी-खुशी पी लेती है। तो अब जैसे पहले होता था कि समायरा दूध पियो तो समायरा दूर भागती थी, अब जैसे ही मैं बोलती हूँ समायरा दूध का टाइम हो गया, तो समायरा पास भाग के चली आती है। और हाँ, साथ में मुझे ऐसा लगता है कि हमें एज इन औरतों को भी दिन में एक ग्लास दूध ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, डेफिशिएंसीज बढ़ती हैं, कैल्शियम की डेफिशिएंसी तो वैसे ही बहुत आसानी से हो जाती है। तो मुझे लगता है कि जब आप अपने बच्चे के लिए दूध गर्म करें तो थोड़ा सा दूध अपने लिए भी गर्म कर लें, थोड़ा सा कि थोड़ा ज़्यादा कर लें, और उसके साथ ज़रूर पिएँ। हमारी हेल्थ भी उतनी ज़रूरी है जितनी हमारे बच्चे की हेल्थ। माँ होगी तंदुरुस्त तभी तो रख पाएगी बच्चे का ख्याल, है ना? Samaira, time for milk.
Yay! <laughs> Nice and warm.
Creamy and tasty. Ready?
Three, two, one.
One.